हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं चैप्टर सिक्स डिस्कस करने वाला हूँ और इसका टाइटल है मेरी माँ। और ये लिखा गया है, ये लिया गया है राम प्रसाद बिस्मिल जी की आत्मकथा से। तो राम प्रसाद बिस्मिल जी के बारे में जानते हैं। वे बड़े होनहार और नौजवान थे, वो क्रांतिकारी थे, वो गजब के शायर थे, शायरी भी करते थे, है ना, गज़ल लिखते होंगे, शेर लिखते होंगे। देखने में भी बहुत सुंदर थे और बहुत योग्य थे। जानने वाले कहते हैं कि यदि किसी और जगह या किसी और देश या किसी और समय में जन्म हुआ होता तो वे सेना अध्यक्ष बनते, है ना। ये कहना है हमारे देश के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह जी का राम प्रसाद बिस्मिल के बारे में। तो राम प्रसाद बिस्मिल जी के बारे में भगत सिंह जी ने इतनी बड़ी बड़ी बातें कहीं। राम प्रसाद बिस्मिल का जन्म जब हुआ उस समय भारत पर अंग्रेज़ों का आधिपत्य था। भारत पर अंग्रेज़ों का आधिपत्य था मतलब भारत अंग्रेज़ों का गुलाम था। बिस्मिल छोटी सी आयु से ही भारत की स्वतंत्रता के लिए अंग्रेज़ों से लड़ते रहे। अंग्रेज़ों ने उन्हें जेल भेज दिया, फांसी की सज़ा दे दी। जेल में भी उन्होंने अंग्रेज़ों के अनेक अत्याचार सहे। जेल में रहते रहते उन्होंने चोरी छिपे अपनी आत्मकथा लिखी, है ना। उन्होंने चोरी छिपे आत्मकथा लिखी। अगर खुल करके आत्मकथा लिखने को मौका मिलता तो शायद और भी अच्छी बन पाती, है ना। अंग्रेज़ों से बचते बचाते जेल से बाहर वो अपनी आत्मकथा के अंश को भेजते रहे और उनके साथियों ने उसे प्रकाशित भी करवा दिया, पब्लिश करवा दिया। इसका नाम रखा गया निज जीवन की एक छटा। निज, निज का मतलब यहाँ पर है पर्सनल, है ना, और छटा शब्द का मतलब होता है झलक, ये होता है। तो इस पुस्तक ने अंग्रेज़ों के होश उड़ा दिए। लोगों में अंग्रेज़ों के विरुद्ध क्रोध और बढ़ गया और इस तरह से इस आत्मकथा के कारण अंग्रेज बिस्मिल को फांसी देने के बाद भी उन्हें हरा नहीं सके, क्योंकि लोगों के मन में बिस्मिल की आत्मकथा को पढ़ करके जो भावना देशभक्ति की घर गई वो फैलती ही चली गई और ख़ास तौर पर युवा लोगों के मन में इस बात का काफ़ी असर पड़ा। तो ये जो आत्मकथा है, इस आत्मकथा के माध्यम से आज भी बिस्मिल हमारे मस्तिष्क में, हमारे मन में जीवित हैं, अमर हैं, ऐसा कहेंगे। अमर हैं ना, तभी तो हम आप उन्हें आज याद कर रहे हैं। मस्तिष्क में जीवित होने वाली बात का मतलब हो गया अमर होना, अमिट होना।
आज भी यह आत्मकथा लोगों को प्रेरित करती है। क्या आप भी उनकी आत्मकथा को पढ़ना चाहते हैं? क्या कहा? हाँ, तो यहाँ प्रस्तुत है उसी आत्मकथा का एक अंश। अंश का मतलब हो गया पार्ट, है ना, हिस्सा। आत्मकथा तो 200-300 पेज की होगी, कम से कम उतनी बड़ी होगी। यहाँ पर हम 3-4 पेज में उनकी आत्मकथा का एक हिस्सा पढ़ने वाले हैं। ओके, तो बच्चों, आगे आत्मकथा का हिस्सा शुरू करने से पहले एक बार मैं कहना चाहूँगा कि मेरे चैनल का नाम है New Age Coaching. आप इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और अपने कमेंट्स भी ज़रूर लिखना कि मैंने अच्छे तरीके से ये चैप्टर आपको एक्सप्लेन किया या नहीं, आपको इस चैप्टर के लेक्चर से कुछ फ़ायदा हुआ या नहीं, आगे आपकी क्या उम्मीदें हैं मेरे चैनल से। इस चैनल पर आपको Hindi के, इंग्लिश के, मैथमेटिक्स के, साइंस के चैप्टर का एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा और सॉल्यूशन भी मिलेगा। तो जल्दी से अब हम लोग झट से उनकी आत्मकथा का हिस्सा शुरू करते हैं। वो लिखते हैं कि लखनऊ कांग्रेस में जाने के लिए मेरी बड़ी इच्छा थी। लखनऊ कांग्रेस का मतलब है कि लखनऊ में कांग्रेस की मीटिंग होने वाली होगी। दादी जी और पिताजी तो विरोध करते रहे, किंतु माताजी ने मुझे खर्च दे ही दिया। तो यहाँ पर खर्च का मतलब है वो खर्च जो लखनऊ की उस मीटिंग में भाग लेने के लिए आने जाने का खर्च होने वाला था। उसी समय शाहजहाँपुर में सेवा समिति का आरंभ हुआ था। मैं बड़े उत्साह के साथ सेवा समिति में सहयोग देता था। पिताजी और दादाजी को मेरे इस प्रकार के कार्य अच्छे ना लगते थे। संभव है पिताजी और दादाजी इस बात का विरोध करते हों कि इतनी कम उम्र में राम प्रसाद बिस्मिल को इतने बड़े काम में या स्वतंत्रता संग्राम में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए, शायद ऐसा सोचते रहे हों। लेकिन माताजी मेरा उत्साह भंग नहीं होने देती थी, ऐसा कहा राम प्रसाद बिस्मिल जी ने। माताजी के बारे में उन्होंने कहा कि वो हमेशा मोटिवेट करती थी, जिसके कारण उन्हें अक्सर पिताजी की डांट फटकार या तथा दंड भी सहन करना होता था। वास्तव में मेरी माताजी देवी हैं, देवी समान। मुझ में जो कुछ भी जीवन तथा साहस आया वह मेरी माताजी तथा गुरुदेव श्री सोमदेव जी की कृपाओं का ही परिणाम है। तो राम प्रसाद बिस्मिल जी ने माताजी का नाम लिया है और अपने गुरुदेव श्री सोमदेव जी का नाम लिया है कि इन दोनों की वजह से इनकी जीवन में ये सारे इतने पॉजिटिव चेंजेज आए, साहस आया, संबल आया, है ना।
दादी जी और पिताजी मेरे विवाह के लिए बहुत अनुरोध करते रहे, किंतु माताजी यही कहती कि शिक्षा पा चुकने के बाद ही विवाह करना उचित होगा। तो बच्चों, ये बात उस समय की है ना जिस समय बाल विवाह हुआ करते थे। बाल विवाह का मतलब है कि कम उम्र में ही लोगों की शादी हो जाया करती थी। कम उम्र का मतलब है अंडर एटीन, चौदह साल में, सोलह साल में, है ना, तेरह साल में ऐसे। तो तेरह चौदह साल में कोई पढ़ाई थोड़े ना पूरी होती है। पढ़ाई तो आजकल पूरी होती है बाईस तेईस साल में जा कर के। <laughs> तो माता जी के प्रोत्साहन तथा सद्व्यवहार ने मेरे जीवन में वह दृढ़ता उत्पन्न की कि किसी आपत्ति तथा, आपत्ति का मतलब है प्रॉब्लम, तथा संकट के आने के बाद में भी मैंने अपने संकल्प को न त्यागा। संकल्प का मतलब है कमिटमेंट से, है ना, प्रतिज्ञा से, जो बात आपने एक बार तय कर ली। तो इनके मन में क्या संकल्प रहा होगा? इनके मन में संकल्प रहा होगा देशभक्ति का, स्वतंत्रता संग्राम का, यही तो संकल्प रहा होगा इनका। वो कहते हैं कि एक समय मेरे पिताजी दीवानी मुकदमे में किसी पर दावा करके वकील से कह गए थे कि जो काम हो वो मुझसे करा लें। तो इसका मतलब ये है कि इनके पिताजी वकालत से संबंधित काम किया करते थे, है ना। तो उन्होंने ऐसा कुछ कहा था एक वकील से कि भाई जो काम हो वो बिस्मिल जी से करा लें। कुछ आवश्यकता पड़ने पर वकील साहब ने मुझे बुला भेजा और कहा कि मैं पिताजी के हस्ताक्षर वकालतनामे पर कर दूं। कौन सी बात कही उन्होंने कि पिताजी का साइन, पिताजी का सिग्नेचर वकालतनामे पर कर दूं। मैंने तुरंत उत्तर दिया कि ये तो धर्म विरुद्ध है, ये सच में ये बात जो है ये तो गलत बात है कि कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट अपने गार्जियन का, अपने पेरेंट्स का सिग्नेचर क्यों करे। तो उन्होंने कहा कि ये तो धर्म के विरुद्ध है और इस प्रकार का पाप मैं कदापि नहीं कर सकता। कदापि का मतलब है कभी नहीं। वकील साहब ने बहुत समझाया, बहुत समझाया कि भाई मुकदमा खारिज हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, किंतु वो राम प्रसाद बिस्मिल जी कह रहे हैं कि मुझ पर, मुझ पर इस बात का कोई असर नहीं पड़ा, कुछ भी प्रभाव न हुआ, न मैंने हस्ताक्षर किए। अपने जीवन में हमेशा सत्य का आचरण करता था, चाहे कुछ भी हो जाए सत्य बात कह देता था। तो 11 वर्ष की उम्र में माताजी विवाह करके शाहजहाँपुर आई थी। देखो इनकी माँ का भी बाल विवाह हुआ होगा। उस समय वह नितांत अशिक्षित, इलिटरेट और एक ग्रामीण कन्या के समान थी, है ना। ग्रामीण का मतलब है रूरल। शाहजहाँपुर आने के थोड़े दिनों के बाद दादी जी ने अपनी छोटी बहन को बुला लिया। उन्होंने माताजी को गृह कार्य, घर का काम। यहाँ पर उन्होंने आ, इस किताब में ये जो तस्वीर दिखाई गई है इसमें संभव है कि बीच की जो तस्वीर है वो उनकी माँ की रही होंगी या माँ के बगल में जो एक बालिका सी बैठी हैं, ये ये संभव है उनकी माँ रही हों। ओके, अच्छा, तो ये है कि उनको उन्होंने माता जी को गृह कार्य की शिक्षा दी, जिसे आजकल स्कूल कॉलेज में होम साइंस के नाम से पढ़ाया जाता है। बिल्कुल ये एक सब्जेक्ट है। तो थोड़े दिनों में माता जी ने घर के सब काम काज को समझ लिया। कहाँ का काम काज? घर का काम काज, और भोजन आदि का ठीक ठाक प्रबंध करने लगी। मेरे जन्म होने के पाँच या सात वर्ष बाद उन्होंने Hindi पढ़ना आरंभ किया। पढ़ने का शौक उन्हें खुद ही पैदा हुआ था। मोहल्ले की सखी सहेली जो घर पर आया करती थी, उन्हीं में जो शिक्षित थी, माताजी उनसे अक्षर बोध करती। इस प्रकार घर का सब काम कर चुकने के बाद जो कुछ समय मिल जाता तो उसमें पढ़ना लिखना करती थी राम प्रसाद बिस्मिल जी की माँ। परिश्रम के फल से थोड़े दिनों में वह देवनागरी पुस्तकों का अध्ययन करने लगी थी। देवनागरी पुस्तकों का मतलब है वो किताबें जो देवनागरी लिपि में लिखी हुई हों। तो Hindi देवनागरी लिपि में ही तो लिखी जाती है। ये जो लिपि है आपके पास में, ये देवनागरी लिपि का ही एग्जाम्पल है। मेरी बहनों को छोटी आयु में माता जी ही शिक्षा दिया करती थी। जब से मैंने आर्य समाज में प्रवेश किया, माता जी से खूब वार्तालाप, कन्वर्सेशन होता था। उस समय की अपेक्षा अब उनके विचार भी कुछ उदार हो गए हैं, है ना, क्योंकि उन्होंने थोड़ी सी पढ़ाई कर ली। पढ़ाई कर लेने से बुद्धि खुल जाती है। यदि मुझे ऐसी माता न मिलती तो मैं भी अति साधारण मनुष्यों की भांति संसार चक्र में फंसकर जीवन निर्वाह करता। शिक्षा आदि के अतिरिक्त क्रांतिकारी जीवन में भी उन्होंने मेरी वैसी ही सहायता की है जैसे मेजिनी को उनकी माता ने की थी। माता जी का सबसे बड़ा आदेश मेरे लिए यही था कि किसी की प्राण हानि ना हो, है ना, किसी की जान ना जाए, किसी का मर्डर नहीं करना है, किसी की हत्या नहीं करनी है, किसी को चोट नहीं पहुंचानी है। ये आज्ञा थी उनकी माता जी की। उनका कहना था कि अपने शत्रु को भी कभी प्राण दंड ना देना। अरे बाप रे, तो उनकी माता जी तो बहुत ही दयालु थी। उनके इस आदेश की पूर्ति करने के लिए मुझे मजबूरन दो एक बार अपनी प्रतिज्ञा भंग करनी पड़ी थी। ओहो, जन्मदात्री जननी, लिखते हैं राम प्रसाद बिस्मिल जी की जन्मदात्री जननी, जन्म देने वाली माँ, इस जीवन में तो तुम्हारा ऋण उतारने का प्रयत्न करने का अवसर ना मिला। इस जन्म में तो क्या, यदि मैं अनेक जन्मों में भी सारे जीवन प्रयत्न करूं तो भी तुझसे उड़िन नहीं हो सकता। उड़िन करने का मतलब है कि कर्ज चुका पाना, है ना, कर्ज चुका देना। तो वो कहते हैं अपनी माता जी को कि शायद इस जन्म में तो मैं कर्ज ना चुका पाऊँ, ऐसा कहा। जिस प्रेम तथा दृढ़ता के साथ तुमने इस तुच्छ जीवन का सुधार किया है वो अवर्णनीय है, which cannot be described, है ना, which can't be described in words, मतलब जिसकी हम तारीफ शब्दों में नहीं कर सकते, इसीलिए लिखा उन्होंने अवर्णनीय है, है ना। आगे कहते हैं वो कि मुझे जीवन की प्रत्येक घटना का स्मरण है, तुमने जिस प्रकार अपनी देववाणी का उपदेश करके मेरा सुधार किया है। तो बच्चों, हम लोगों ने पढ़ा था ना इसमें कि शादी के बाद भी, बड़े हो जाने के बाद में आ, उनकी माता जी ने ससुराल में रह करके, घर पर रह करके उन्होंने Hindi पढ़ना लिखा सीखा और उसमें से वो जो कुछ भी अच्छा पढ़ती थी वो राम प्रसाद बिस्मिल को सुनाया करती थी, उपदेश वगैरह, धार्मिक ग्रंथ वगैरह के बारे में, है ना। और इससे क्या होता है, इससे व्यक्तित्व निर्माण होता है। तो इनके व्यक्तित्व निर्माण में इन्होंने खुद भी कहा है कि इनकी माताजी और इनके गुरुजी का बहुत बड़ा रोल रहा है। धार्मिक जीवन में भी तुम्हारे ही प्रोत्साहन ने सहायता दी, तुम्हारी दया से ही मैं देश सेवा में संलग्न हो सका, शामिल हो सका। जो कुछ शिक्षा मैंने ग्रहण की उसका भी श्रेय तुम्ही को है। श्रेय को हम लोग कहेंगे क्रेडिट, ओके। जिस मनोहर रूप से तुम मुझे उपदेश करती थी, उपदेश प्रीचिंग, उसका स्मरण करके, याद करके तुम्हारी मंगलमयी मूर्ति का ध्यान आ जाता है और मस्तक झुक जाता है। तुम्हें यदि मुझे ताड़ना भी देनी हुई, ताड़ना का मतलब है डांटना, डांट फटकार, तो बड़े स्नेह से हर बात को समझा दिया। यदि मैंने धृष्टतापूर्वक उत्तर दिया, धृष्टतापूर्ण उत्तर दिया, तब तुमने प्रेम भरे शब्दों में यही कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे वह करो, किंतु ऐसा करना ठीक नहीं, इसका परिणाम अच्छा ना होगा। जीवनदात्री, माता के लिए संबोधन है कि तुमने इस शरीर को जन्म देकर के केवल पालन पोषण ही नहीं किया, बल्कि आत्मिक, धार्मिक तथा सामाजिक उन्नति में तुम ही मेरी सदैव सहायक रही। जन्म जन्मांतर परमात्मा ऐसी ही माता दें। कितनी बड़ी कामना की है राम प्रसाद बिस्मिल जी ने कि चाहे मुझे जितने भी जन्म लेने पड़े, हर जन्म में तुम ही मेरी माँ हो। महान से महान संकट में भी तुमने मुझे अधीर नहीं होने दिया, इम्पेशेंट नहीं होने दिया। सदैव अपनी प्रेम भरी वाणी को सुनाते हुए मुझे सांत्वना देती रही। तुम्हारी दया की छाया में मैंने अपने जीवन भर में कोई कष्ट अनुभव न किया। इस संसार में मेरी किसी भी भोग विलास की आ, लगता है आगे की लाइन लिखी होगी कि किसी भी भोग विलास की इच्छा नहीं रही, ऐश्वर्य की इच्छा नहीं रही। केवल एक इच्छा है, वह ये कि एक बार श्रद्धापूर्वक तुम्हारे चरणों की सेवा करके अपने जीवन को सफल बना लेता, किंतु यह इच्छा पूर्ण होती नहीं दिखाई देती और अभी तुम्हें मेरी मृत्यु की दुख भरी खबर सुनाई जाएगी, ऐसा कहते हैं। तो ऐसा कहने से ऐसा लग रहा है कि ये चिट्ठी उन्होंने बिल्कुल ठीक उसी समय लिखी है जब इनको फांसी देने की घोषणा हो गई थी। आगे कहते हैं कि माँ, मुझे विश्वास है कि तुम यह समझ करके धैर्य धारण करोगी कि तुम्हारा पुत्र माताओं की माता अर्थात भारत माता की सेवा में अपने जीवन को बलि देवी की भेंट कर गया और उसने तुम्हारी कोख कलंकित न की। कोख का मतलब होता है माता का कोख, जहाँ पर बच्चे पलते हैं जन्म लेने से पहले, और अपनी प्रतिज्ञा पर दृढ़ रहा। जब स्वाधीन भारत का इतिहास लिखा जाएगा, स्वाधीन का मतलब है इंडिपेंडेंट, आज़ाद भारत का इतिहास लिखा जाएगा तो उसके किसी पृष्ठ पर उज्जवल अक्षरों में तुम्हारा भी नाम लिखा जाएगा। गुरु गोविंद सिंह जी की धर्म पत्नी ने जब अपने पुत्रों की मृत्यु की खबर सुनी तो वो बहुत प्रसन्न हुई थी। ऐसा क्यों? क्योंकि गुरु के नाम पर धर्म रक्षार्थ अपने पुत्रों के बलिदान पर उन्होंने मिठाइयाँ बांटी थी। वो समझ गई थी कि उनके पुत्र सहज मृत्यु को प्राप्त नहीं हुए हैं, वो धर्म की रक्षा के लिए उन्होंने अपने जान की कुर्बानी दी है। फिर से कहते हैं राम प्रसाद बिस्मिल जी की जन्मदात्री, वर दो कि अंतिम समय भी मेरा हृदय किसी प्रकार विचलित ना हो और तुम्हारे चरण कमलों को प्रणाम कर मैं परमात्मा का स्मरण करता हुआ शरीर त्याग करूं। ये कह रहे हैं राम प्रसाद बिस्मिल जी।
और आखिर में वो अपना नाम लिखते हैं राम प्रसाद बिस्मिल। ठीक है, यहाँ पर हम लोग राम प्रसाद बिस्मिल जी का एक छोटा सा संक्षिप्त परिचय देख रहे हैं कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अनेक क्रांतिकारी वीरों ने अपना बलिदान दिया। सरफरोशी की तमन्ना जैसा तराना, जो गीत बड़ा ही इंस्पायरिंग, बहुत मोटिवेटिंग और जोश भर देने वाला गीत है कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। बाजुए कातिल का मतलब यहाँ पर कातिल, कत्ल करने वाले अंग्रेज को इंडिकेट किया उन्होंने। कभी मौका मिलने पर मैं ये गाना रिकॉर्ड करके आप लोगों को सुनाऊंगा। तो ये सरफरोशी की तमन्ना जैसा गीत लिखने वाले राम प्रसाद बिस्मिल भी उन्हीं क्रांतिकारियों में से एक थे। मात्र 30 वर्ष की आयु में, 30 इयर्स के एज में अंग्रेज सरकार द्वारा उन्हें फांसी पर लटका दिया गया था। असाधारण प्रतिभा के धनी राम प्रसाद बिस्मिल एक अच्छे कवि भी थे, एक अच्छे लेखक भी थे। उन्होंने कई सारी पुस्तकें लिखी हैं जिनमें उनकी आत्मकथा काफ़ी चर्चित रही। तो मेरी माँ, ये जो चैप्टर आपने पढ़ा अभी अभी, ये उनकी आत्मकथा का ही एक अंश है। यहाँ आप देख सकते हो कि कितने कम उम्र की जीवन, अठारह सौ संतानवे से 1927, मात्र 30 साल की ज़िंदगी इन्होंने जिया है और वो हंसते हंसते इस देश के लिए कुर्बान हो गए। तो स्टूडेंट, इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन यहाँ पर ख़त्म होता है। इस चैप्टर को लेकर के मैंने दो प्रॉमिस किया है। एक तो ये कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इस गाने की एक रिकॉर्डिंग मैं आपके लिए अपलोड करूँगा। साथ ही साथ इस चैप्टर का सॉल्यूशन भी मैं अपलोड करूँगा अलग से, ठीक है ना। ओके, तो आखिर में फिर से कहता हूँ कि मेरा चैनल है New Age Coaching, आप इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन के बारे में अपने कमेंट्स ज़रूर लिखना, है ना। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। आपके कमेंट्स, आपका लाइक इस चैनल की क्वालिटी को इम्प्रूव करने में और आपके लिए ज़रूरत भरा चीज़, मैटर, कंटेंट अपलोड करने में हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए चैप्टर के साथ में। Happy learning with New Age Coaching. Thank you for watching.